हेलो एवरीवन, मैं एम बी सिंह आप सभी का आपके चहेते यूट्यूब चैनल MERI CLASS में स्वागत करता हूं। आज हम लोग कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं। ये कंप्यूटर की पहली क्लास है। कंप्यूटर के पांच वीडियोस आपको दिए जाएंगे जो UPSSSC जो PET एग्ज़ाम होना है या कोई भी वनडे एग्ज़ाम हो या आपका RRB ग्रामीण BANK आ गया है, इसके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। कंप्यूटर की ये पहली सीरीज़ है। चलिए तो कंप्यूटर को हम लोग देखेंगे। यदि कोई नया है, आपने वीडियो को अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं फिर। कंप्यूटर कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। इसका हिंदी में नाम क्या है? कंप्यूटर क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। इसका हिंदी में नाम जो है याद रखिएगा, संगणक नाम इसका हिंदी में है। हिंदी में इसे क्या कहा जाएगा? हिंदी में इसे संगणक कहा जाता है। ठीक है। आधुनिक कंप्यूटर का पिता, कंप्यूटर का पिता किसे कहा गया है? चार्ल्स बैबेज को आधुनिक कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो होगा इम्पोर्टेंट, कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया था? तो कैलकुलेटर का आविष्कार ब्लेज पास्कल ने किया था। पूरा नाम क्या है इनका? Blaise Pascal. Computer का पिता चार्ल्स बैबेज को, कैलकुलेटर का पिता या आविष्कारक पास्कल को कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत में निर्मित होने वाला पहला, भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर सिद्धार्थ था। वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। सबसे बड़ा जो कंप्यूटर नेटवर्क है वो क्या है? इंटरनेट है। इसे पहले आरपा नेट के नाम से जाना जाता था। इंटरनेट का पहले नाम क्या था? आरपा नेट था। बाद में इसका इंटरनेट नाम रखा गया। जैसे गूगल का पहले नाम क्या था? बैकरब था। गूगल का पहले नाम क्या था? बैकरब था। बाद में इसको गूगल नाम दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारत का प्रथम, भारत का प्रथम कंप्यूटर कहाँ पर लगाया गया था? तो बेंगलुरु के प्रधान डाकघर में लगाया गया था। इंटरनेट का प्रयोग, इंटरनेट का प्रयोग रक्षा क्षेत्र में सबसे पहले किसने किया था? तो रक्षा क्षेत्र में सबसे पहले अमेरिका में हुआ है। कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाले आईसी चिप सिलिकॉन का बना होता है। इंटीग्रेटेड सर्किट इसका पूरा नाम है। आईसी का क्या नाम है? आईसी का पूरा नाम इंटीग्रेटेड सर्किट है। ये किसका बना होता है? ये सिलिकॉन का बना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इंपॉर्टेंट, भारत का सिलिकॉन वैली शहर किसे कहा जाता है? बेंगलुरु शहर को भारत की सिलिकॉन वैली कहा जाता है। बेंगलुरु को ही भारत की स्पेस सिटी, अंतरिक्ष शहर की उपमा भी दी जाती है। ठीक है। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। इसका पूरा नाम होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट।
कंप्यूटर अपने परिणाम को भविष्य हेतु मेमोरी में सुरक्षा रखता है। कहाँ पर सुरक्षित रखता है? तो मेमोरी में सुरक्षित रखता है। मेमोरी भी तीन प्रकार की होती है, रैम, रोम, आगे आपको बताया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा इंपॉर्टेंट है वो है आईसी। आईसी का भी आपने नाम पढ़ा था। आईसी का पूर्ण रूप से नाम क्या है? इंटीग्रेटेड सर्किट नाम होता है। और ये किसका बना होता है? तो ये आपका सिलिकॉन का बना होता है। किसका बना होता है? सिलिकॉन का बना होता है, ठीक है। सिलिकॉन वैली बेंगलुरु को कहा जाता है। आईबीएम का पूरा नाम क्या है? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन आईबीएम का पूरा नाम है। नेक्स्ट पॉइंट है डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप क्या है? तो डब्ल्यू डब्ल्यू का पूर्ण रूप क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब इसका पूर्ण नाम है। इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज टिम बर्नर्स ली ने की थी। किसने की थी? टिम बर्नर्स ली ने इसकी खोज की थी। तो नाम भी याद रखना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा नाम क्या है? World wide web. इसकी खोज किसने की? Tim Berners Lee. लैन का पूरा नाम क्या है? लोकल एरिया नेटवर्क। याद रखिएगा, लैन को क्या कहा जाता है? लोकल एरिया नेटवर्क के नाम से लैन को जाना जाता है। वैन का पूरा नाम क्या है? तो वाइड एरिया नेटवर्क वैन का पूरा नाम है। रैम जो आपकी मेमोरी होती है, इसका पूरा नाम रैंडम एक्सेस मेमोरी है। रैम का पूरा नाम क्या है? रैंडम एक्सेस मेमोरी है। उसी प्रकार रोम जो होती है, रोम, इसका पूरा नाम क्या है? रीड नहीं, रीड होता है। Read only, read only memory इसको कहा जाता है। अर्थात इसको केवल पढ़ा जा सकता है और इस पर जो डाटा सेव किया जाएगा उसमें कोई चेंजेस नहीं किए जा सकते हैं, ठीक है। अगला जो महत्वपूर्ण तथ्य है कंप्यूटर से सीडी है। सीडी का पूरा नाम क्या होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। पहले सीडी का प्रयोग होता था, अब कम हो गया है, अब मेमोरी की चिप का ज़्यादा यूज होने लगा है। वीडियो, वीडियो का पूरा नाम है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। वीडियो क्या होता है? जो आपको स्क्रीन दिखाई देती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? वीडीयू के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए एच टी एम एल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये पूछा गया है कि एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है hyper text transfer, hyper text markup language इसका पूरा नाम है, याद रखिएगा, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। और एच टी टी पी बहुत पूछा गया है, इसका क्या है? हाइपर टेक्स्ट इसका भी है, इसका टी एफ से ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल हो जाता है और इसका एम एल से मार्कअप लैंग्वेज हो जाता है। तो ये दोनों बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं वनडे एग्जाम्स में, तो आप इसको तो निश्चित रूप से आप बिल्कुल याद कर लीजिए।
ए एल यू को पूछा गया है। ए एल यू आपका अर्थ लॉजिक यूनिट, इसका पूरा नाम क्या है? अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, यानी तार्किक गणितीय संक्रियाएं जो करता है कंप्यूटर में कौन करता है? ए एल यू करता है। सी पी यू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है और इसका पूरा नाम क्या है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है इसका पूरा नाम है, ठीक है। चलिए सी यू को क्या कहा जाता है? इसका पूरा नाम कंट्रोल यूनिट है। सी यू का क्या पूरा नाम है? कंट्रोल यूनिट सी यू का पूरा नाम है। नेक्स्ट पॉइंट ले लेते हैं। अगला पॉइंट है आपका कोबोल। कोबोल का पूरा नाम पूछा गया है, तो कोबोल एक प्रकार की भाषा होती है जो कंप्यूटर में यूज होती है। इसका पूरा नाम क्या है? Common business oriented language. फिर से सुन लीजिए, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, इसका पूरा नाम याद रखिएगा। जिस प्रकार डॉस, डॉस का पूरा नाम है disk operating system. Disk operating system किसका नाम है? डॉस का पूरा नाम है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका ईमेल। ईमेल का पूरा नाम क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मेल ईमेल का पूरा नाम होता है और इसके जनक को रे टॉमलिंसन को माना जाता है। किसको माना जाता है? रे टॉमलिंसन को ईमेल का जनक माना जाता है, आप याद रखिएगा। फैक्स का पूरा नाम क्या है? फॉर एवे जीरोक्स। इसका नाम क्या है? फॉर एवे जीरोक्स है, जेरोक्स या उसी को बोलते हैं, याद रखिएगा फैक्स, ठीक है। किसी चीज़ को तुरंत भेजना कहीं पर क्या कहलाता है? फैक्स कहलाता है। कंप्यूटर को बंद करने की प्रक्रिया को शट डाउन कहा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर को बंद करने की प्रक्रिया को शट डाउन तथा चालू करने की प्रक्रिया को बूटअप कहा जाता है। तो शट डाउन तो सभी को पता है, कंप्यूटर जो चलाते हैं शट डाउन करते हैं, बूटअप जो है चालू करने की प्रक्रिया कहा जाता है। देखिए मॉनिटर को ही हम लोग वीडियो कहते हैं और मॉनिटर क्या होता है? एक प्रकार का डिस्प्ले होता है जिस पर हम लोग क्या है डाटा को देखते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, अगला है स्टैंडर्ड कीबोर्ड में कितनी बटनें होती हैं? तो जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है उसमें 101 बटन तथा 12 फंक्शन कीज होती हैं। एफ वन, एफ टू ऐसे करके कितनी मिलेंगी आपको? सामान्य रूप में 12 फंक्शन कीज और 101 बटनें जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है उसमें होती हैं। चुंबकीय डिस्क किसकी बनी होती है? तो चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत होती है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसको भी। चुंबकीय डिस्क आयरन ऑक्साइड की परत बनी होती है। बाइनरी नंबर में किसका प्रयोग होता है? तो बाइनरी नंबर में सिर्फ दो ही नंबर होते हैं, ज़ीरो और एक। पूछा गया है कि बाइनरी नंबर का आधार कितना है, तो दो है। कितने अंक होते हैं? तो केवल दो, ज़ीरो और एक ही बाइनरी नंबर में होते हैं। चलिए फ्लॉपी डिस्क की साइज पूछी गई है, तो फ्लॉपी डिस्क की साइज तीन दशमलव दो पाँच पाँच से पाँच दशमलव दो पाँच इंच तक होती है, याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्लॉपी डिस्क की साइज। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कंप्यूटर नेटवर्क से संपर्क जोड़ने की प्रक्रिया को लॉगिन, कंप्यूटर नेटवर्क से संपर्क जोड़ने की प्रक्रिया को लॉगिन तथा संपर्क तोड़ने की प्रक्रिया को लॉग आउट कहा जाता है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, डिस्क्रिप्शन से आप लोग इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, ऑपरेटिंग सिस्टम में रैम का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ऑपरेटिंग सिस्टम में किसका प्रयोग किया जाता है, तो रैम का। ठीक है, रैम दिया होगा ऑप्शन में, रोम दिया होगा, दोनों दिया होगा, इस तरह से। इसका पूरा नाम क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसका पूरा नाम है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, कंप्यूटर में प्रोग्राम की सूची को क्या कहा जाता है, तो उसे मेनू बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कंप्यूटर में प्रोग्राम की सूची को हम लोग मेनू बोलते हैं। मॉडम क्या करता है, तो टेलीफोन लाइन पर काम करता है मॉडम, याद रखिएगा। मॉडम का यूज़ क्या है, तो टेलीफोन लाइन के रूप में इसका यूज किया जाता है मॉडेम का। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, कंप्यूटर के डंप होने का कारण क्या होता है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका प्रमुख रूप से कारण क्या होता है, वायरस होता है। ठीक है, कंप्यूटर वायरस एक डिस्ट्रक्टिव प्रोग्राम होता है जो क्या करता है, हमारे कंप्यूटर में उपस्थित डाटा को नष्ट करता है, डाटा को चुरा लेता है, इसीलिए इसको डिस्ट्रक्टिव प्रोग्राम भी कहा जाता है। कंप्यूटर की भौतिक बनावट हार्डवेयर होती है, अर्थात जिसे हम छू सकते हैं उसको हम भौतिक कहते हैं, और छुए जाने वाले सभी वस्तुओं को कंप्यूटर में हार्डवेयर कहा जाता है, और जिसको नहीं छू सकते हैं उसको हम लोग सॉफ्टवेयर कहते हैं। ठीक है, और जिसे छू सकते हैं उसे हार्डवेयर कहते हैं। जैसे डिस्प्ले को छू सकते हैं, कीबोर्ड को छू सकते हैं, आपका माउस छू सकते हैं, है ना, जैसे मदरबोर्ड छू सकते हैं। तो ये सारे क्या हो गए, ये हार्डवेयर के पार्ट हो गए। ठीक है, चलिए हार्ड डिस्क की गति पूछी है, राउंड पर मिनट, आरपीएम का मतलब क्या होता है, राउंड पर मिनट में मापी जाती है। ठीक है, एट बिट कितने बाइट के बराबर होता है, तो एट बिट एक बाइट के बराबर होता है। कितने के बराबर होता है, आठ बाइट के बराबर होता है आपका, एट बिट एक बाइट के बराबर होता है। ठीक है, चलिए ये कई बार माप पूछी गई तो आपको याद रखना है। एक हज़ार चौबीस बाइट एक किलो बाइट के बराबर होता है, एक हज़ार चौबीस किलो बाइट एक एम बी के बराबर होता है, एक हज़ार चौबीस बाइट एक जी बी के बराबर होता है, एक हज़ार चौबीस जी बी आपकी एक टी बी के बराबर होता है, टी बी का मतलब टेराबाइट, और एक हज़ार चौबीस टेराबाइट एक हज़ार पी टी के बराबर होता है। तो टी बी से ज़्यादा नहीं पूछा गया है, टेराबाइट तक आप याद रखिएगा। ठीक है, आई बी एम इंटरनेशनल मशीन एक कंप्यूटर की क्या है, कंपनी है आई बी एम। ठीक है, चलिए कंप्यूटर का मुख्य पृष्ठ क्या कहलाता है, तो मुख्य पृष्ठ को हम लोग डेस्कटॉप कहते हैं। कंप्यूटर का मुख्य पृष्ठ जो दिखाई देने वाला होता है हिस्सा, जिसे हम एलसीडी या डिस्प्ले बोलते हैं, उसे क्या कहा जाता है, डेस्कटॉप कहा जाता है। ठीक है, चलिए जो मुख्य रूप से दिखाई देने वाला पृष्ठ है।
कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब आई थी? तो कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति 1960 में आई थी, ठीक है। डॉस और विंडोज़ क्या है? तो यह एक प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम है आपके, डॉस डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम इसका नाम होता है, ठीक है। तो ये भी दोनों एक प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम ही हैं। Mouse, keyboard, joystick, scanner, light pen input device है। वह डिवाइस जिन्हें हम छू सकते हैं और जिनके द्वारा कुछ ना कुछ डाटा भेजा जाता है उसे हम लोग इनपुट डिवाइस कहते हैं, ठीक है। देखिए प्रिंटर जो बाहर निकालता है, स्पीकर आवाज़, मॉनिटर डाटा को दिखाता है, उन्हें आउटपुट डिवाइस कहा जाता है। जो डाटा को बाहर करता है, प्रेजेंट करता है, उसे हम आउटपुट डिवाइस, और जिसके माध्यम से डाटा को हम कंप्यूटर में भेजते हैं उसे इनपुट डिवाइस कहा जाता है, ठीक है। इंटरनेट पर भेजे जाने वाला संदेश क्या कहलाता है? तो इंटरनेट पर भेजे जाने वाला संदेश ईमेल कहलाता है। इसका पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक मेल है और इसकी खोज किसने की थी? रे टॉमलिंसन। याद रखिएगा क्या नाम था उनका, तो रे टॉमलिंसन नाम था इसका, ठीक है। फिर से देख लीजिए एक बार इनका क्या नाम था, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा गया। रे टॉमलिंसन को माना जाता है इंटरनेट का ईमेल के खोजकर्ता, ठीक है। ईमेल उच्च स्तरीय भाषा से मनीषी, उच्च स्तरीय भाषा से मनीषी मशीनी भाषा में रूपांतरण सोर्स प्रोग्राम द्वारा होता है, ठीक है। मनीषी नहीं पढ़िएगा, मशीनी पढ़िएगा। उच्च स्तरीय भाषा में मशीनी भाषा में रूपांतरण सोर्स किसके द्वारा होता है? प्रोग्राम के द्वारा होता है। अंग्रेजी के समान उच्च स्तरीय भाषा कौन सी है? कोबोल है। अभी आपने इसका पूरा नाम भी पढ़ा है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका प्रोग्राम। प्रोग्राम है, यहाँ प्रोग्राम नहीं होगा, क्या होगा? प्रोग्राम। ये प्रोग्राम है। प्रोग्राम हेतु विकसित प्रथम भाषा कौन सी थी? तो फोर्ट्रान जो है प्रोग्राम हेतु विकसित की गई पहली भाषा थी, आप इसको भी याद रखिएगा, फोर्ट्रॉन को। प्रोग्राम हेतु विकसित पहली भाषा फोर्ट्रान, अंग्रेजी वाली पहली भाषा कोबोल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, उच्च स्तरीय भाषा का अनुवाद निम्न स्तरीय भाषा में कौन करता है? तो कंपाइलर जो है आपका एक प्रकार का असेंबलर होता है जो उच्च स्तरीय भाषा का अनुवाद निम्न स्तरीय भाषा में करता है, इसे याद रखिएगा कंपाइलर। उच्च स्तरीय भाषा का विकास किसने किया था? तो आईबीएम कम, कंप्यूटर कंपनी ने किया था। इसका नाम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है, ठीक है, इंटरनेशनल। चलिए देखो कुछ भाषाएं हैं उच्च स्तरीय भाषा, हाई लेवल लैंग्वेज कौन सी है? Fortran, COBOL, BASIC, ALGOL, Pascal. ये आपकी सभी कैसी है? ये सभी हाई लेवल लैंग्वेज है, याद रखिएगा। फोर्ट्रान, कोबोल, बेसिक, एल्गोल और पास्कल आदि सभी हाई लेवल की भाषा है। मदरबोर्ड एक आपका सर्किट बोर्ड होता है, इसमें सीपीयू जोड़े जाते हैं, इसे कंप्यूटर का हार्ट भी कहा जाता है। मदरबोर्ड को ही क्या कहा जाता है? कंप्यूटर का हार्ट भी कहा जाता है, ठीक है।
हार्ड डिस्क में कंप्यूटर प्रोग्रामों को स्टोर किया जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कंप्यूटर के प्रोग्राम कहाँ पर स्टोर किए जाते हैं, संग्रहित किए जाते हैं, तो इन्हें हार्ड डिस्क में संग्रहित किया जाता है। आपका अगला पॉइंट है, कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं? तो कंप्यूटर आपके प्रमुख रूप से तीन प्रकार के होते हैं, डिजिटल कंप्यूटर, एनालॉग कंप्यूटर एवं हाइब्रिड कंप्यूटर। असेंबलर असेंबली भाषा को यंत्र भाषा यानी मशीनी भाषा में बदलता है। हाई लेवल लैंग्वेज को कौन बदलता है? कंपाइलर बदलता है। और जबकि असेंबलर क्या करता है? असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में बदल देता है। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा, असेंबलर और कंपाइलर दोनों को याद रखिएगा। ठीक है, वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching video. यदि वीडियो आपको ये अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और कमेंट बॉक्स पर भी आप कमेंट कर सकते हैं यदि आपका जीएस से हो कोई क्वेश्चन, जैसे हिस्ट्री से है, जियोग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स या करंट टॉपिक से यदि किसी पर आपको संशय हो तो आप कमेंट बॉक्स पर लिख भेजिए, उसका उत्तर देने का प्रयास किया जाएगा। जल्द से जल्द आपको अगली क्लास में ही उसका आंसर मिल जाएगा। यदि आपकी कोई क्वेरी है, किसी एग्ज़ाम से संबंधित आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कंप्यूटर में आप कम कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। मैं मिसिंग आप सभी के क्वेश्चनों का आंसर देने का प्रयास करूंगा और उम्मीद करूंगा कि आप सभी को आपके उत्तर मिले। वीडियो देखने के लिए एक बार फिर सभी का धन्यवाद। आप सभी लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।